दोस्तों, आज हम जानेंगे कि किसी भी अच्छी कंपनी के आईपीओ में निवेश करने का क्या तरीका होगा और क्या आप उसमें अलॉटमेंट के हिस्सेदारी हो पाएंगे। कैसा होता है कि जब कोई भी कंपनी पूंजी उठाना चाहती है बाजार में तो वो पब्लिक इशू लाती है और उससे जुटाई हुई रकम का इस्तेमाल वो अपने कारोबार को बढ़ाने में करती है। आईपीओ में निवेश के नए निवेशक के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आईपीओ में निवेश के जरिए नए निवेशक अपने मनपसंद कारोबार में हिस्सा बन सकता है। आईपीओ के फ़ायदे ये होते हैं कि आपको मनपसंद कारोबार में हिस्सेदारी मिलती है, साथ ही आईपीओ में मुनाफा कमाने के मौके भी होते हैं। एक अच्छा आईपीओ चुनने के लिए रेटिंग एजेंसी की रेटिंग देखें। रेटिंग एजेंसी कंपनी की फंडामेंटल देखकर रेटिंग देती है, साथ ही कंपनी अच्छे बिजनेस के साथ ही आईपीओ की कीमत भी देखें। ब्रोकर्स की रिपोर्ट को देखना चाहिए। बाजार में प्रमोटर्स की साख भी देखें और प्रमोटर के अलावा दूसरे निवेशकों के बारे में भी जानकारी जुटाएं। आईपीओ प्राइसिंग का कोई फार्मूला तय नहीं होता है। आईपीओ की प्राइसिंग में फेस वैल्यू और प्रीमियम अहम वैल्यू होते हैं। इन दिनों फेस वैल्यू पर आईपीओ बेहद कम आते हैं। आजकल आईपीओ प्रीमियम पर ही मिलते हैं, जिसमें प्राइम प्रमोटर्स और मर्चेंट बैंकर तय करते हैं। आईपीओ में शेयर अलॉटमेंट के लिए आईपीओ के पहले ज़्यादातर शेयर प्रमोटर के पास होते हैं। आईपीओ के बाद शेयर होल्डर बढ़ जाते। SEBI ने आईपीओ के बाद शेयर होल्डिंग के सेबी ने शेयर होल्डिंग के नियम तय किए हैं, जिसके अंदर कंपनी कम से कम 25% नॉन प्रमोटर जरूरी होते हैं और प्रमोटर की हिस्सेदारी 75% से अधिक होनी चाहिए। आईपीओ के बाद नए शेयर जारी किए जाते हैं और शेयर जारी करके जो पूंजी जो जुटाई जाती है उसका इस्तेमाल कारोबार विस्तार में किया जाता है। कई बार पुराने निवेशक आईपीओ के जरिए शेयर बेचते हैं और कुछ मामलों में पुराने निवेशक के शेयर के साथ नए शेयर भी इशू किए जाते हैं। आईपीओ निवेशक को पुराने निवेशक के शेयर बेचने का कारण जानना चाहिए और पुराने निवेशक ही की हिस्सेदारी बेचकर जुटाए गए पैसों से कारोबार नहीं लगाता। अच्छा, प्रमोटर की होल्डिंग 75% से ज़्यादा नहीं होती। न्यूनतम पब्लिक होल्डिंग 25% जरूरी और अलग अलग सेक्टर में कंपनियों में होल्डिंग पैटर्न के नियम कायदों के मुताबिक अलग अलग मुमकिन किए जाते हैं। आईपीओ में निवेश ब्रोकर के जरिए किया जाता है, जिसमें ब्रोकर के जरिए पैसा लगाना जाता है। ऑनलाइन आईपीओ निवेश भी संभव है। आईपीओ 3 कामकाजी दिन के लिए खुलता है। आईपीओ की जो प्राइस प्रमोटर और मर्चेंट मिलकर तय करते हैं। शेयर प्राइसिंग दो तरह से होती है, फिक्स प्राइसिंग और प्राइस बैंड। फिक्स प्राइसिंग में आईपीओ के जो होते हैं वो बहुत कम आते हैं और प्राइस बैंड अधिकतम 20% का होता है। लिस्टिंग के वक्त शेयर बेचकर मुनाफा कमाने को लिस्टिंग गेन कहते हैं और लिस्टिंग के बाद शेयर बेचकर मुनाफा कमाने वाले आमतौर पर ट्रेडर्स होते हैं। आईपीओ में लंबे समय के जरिए से अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो आपको प्राइस बैंड वाले आईपीओ में निवेश प्राइस रेंज का चुनाव करनी होगी। आईपीओ में जारी होने के 7 दिन के भीतर कंपनी लिस्ट होती है। आईपीओ में निवेश अलॉटमेंट के पहले एक एप्लीकेशन वापस ले सकता है निवेश, मतलब आईपीओ का जो अलॉटमेंट करता है।
जिसमें आपको अन्य निवेश करना है वो आप वापस ले सकते हैं। अपनी अलॉटमेंट प्रक्रिया शुरू होने से पहले एप्लीकेशन वापस नहीं ले सकते। 7 दिन में अलॉटमेंट प्रक्रिया पूरी हो जाती है और IPO में अलॉटमेंट लॉटरी के जरिए होता है। अक्सर निवेशकों को एप्लीकेशन में कम से कम शेयर ही मिल पाते हैं। इंस्टीट्यूशन और बड़े निवेशक एंकर इन्वेस्टर कहलाते हैं। Mutual fund, bank, financial institution anchor investor. Issue खुलने के 1 से 2 दिन पहले ही एंकर इन्वेस्टर को शेयर अलॉट कर दिए जाते हैं। प्राइस बैंड के मुताबिक एंकर इन्वेस्टर एप्लीकेशन डाल सकते हैं। एंकर इन्वेस्टर्स 1 महीने तक शेयर नहीं बेच सकते। एंकर इन्वेस्टर शेयर अलॉटमेंट का फैसला प्रमोटर और मर्चेंट बैंकर मिलकर कहते हैं। रियल एस्टेट मतलब अगर रियल आप रिटेल इन्वेस्टर है तो एक व्यक्ति 2 लाख से अधिक का इन्वेस्टमेंट शेयर एप्लीकेशन के थ्रू नहीं कर सकता। रिटेल इन्वेस्टर को ही IPO में डिस्काउंट दिया जाता है। बहुत सारी जानकारी है दोस्तों। अच्छा, इसके अंदर क्या होता है कि IPO लाने के लिए एक मर्चेंट बैंकर नियुक्त किया जाता है। मर्चेंट बैंकर IPO की प्रक्रिया पूरी करता है। सेबी के पास DRHP means document file करता है। DRHP यानी draft offer red herring prospect होता है। सेबी DRHP की जांच करने के बाद IPO को मंजूर देता है। DRHP मंजूर के बाद डॉक्यूमेंट प्रोस्पेक्ट कहलाता है। प्रोस्पेक्ट से निवेशकों को IPO में लाने वाली कंपनियों का रिस्क फैक्टर जरूर पढ़ना चाहिए। प्रोडक्ट में टैक्स लाइबिलिटी, कर्ज, कोर्ट केस आदि की जानकारी पूरी मिलती है। सेबी मंजूरी के 1 साल के भीतर IPO लाना जरूरी होता है। IPO के लिए प्राइस बैंड तय किया जाता है। यह प्राइस बैंड से कट ऑफ मिलता है। सेबी ने कट ऑफ प्राइसिंग का फार्मूला निकाला है। जिस कीमत पर इशू प्राइस किया जाएगा उस पर निवेशक को शेयर मिलना है। निवेशक का हायर बैंड के हिसाब से पैसा देना होता है और अगर इशू कम प्राइस पर लिस्ट होता है तो बाकी पैसा निवेशक को लौटा दिया जाता है। दोस्तों, ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी जो कि अलॉटमेंट और शेयर के से रिलेटेड है। किस तरीके से शेयर कोई कंपनी निवेश मतलब पूंजी उठा जब बाजार से उठाती है और किस तरीके से वो अपने पूंजी के कारोबार विस्तार के लिए निवेश करती है। दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।